Hi everyone, this is Robin Sharma और आप सभी को वेलकम करता हूँ हमारी टॉपिकल जीके और करंट अफेयर की इस सीरीज़ के अंदर। Sports news की आपकी ये वीडियो होगी, फरवरी मंथ का ये डिस्कशन होगा। कंबाइंड जो Playlist है सभी के सभी टॉपिक्स की वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और जो स्पोर्ट्स वाला आपका टॉपिक है उसका भी लिंक आपको कंबाइंड Playlist का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पर्सनली कनेक्ट करने के लिए इंस्टाग्राम के इस यूज़र नेम पर आप जा सकते हैं, ये मेरे Telegram का नाम है। इन दोनों के भी डायरेक्ट लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए फिर फरवरी मंथ की पहली न्यूज़ देखते हैं। सवाल पूछा गया है कि महिला क्रिकेट में किस देश ने फरवरी 2023 में छठी बार आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप ट्रॉफी देखी। फरवरी 2023 के अंदर कौन सा वो देश है, ICC T twenty world cup इन्होंने लिफ्ट किया है सिक्स्थ टाइम, आपको इसका आंसर बताना था। अब मुझे देखो आपसे ये कहने की तो ज़रूरत है नहीं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। आंसर आपको ज़रूर याद रखना है कि ऑस्ट्रेलिया ने छठी बार ये आपका जीत लिया। इसके अलावा आपसे पूछा जाएगा कि भाई रनर अप कौन था। रनर अप यानी कि जिसको फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के द्वारा हराया गया था, तो उन्होंने हराया था साउथ अफ्रीका को। ठीक है, तो तैयार रहिएगा, आपके पेपर के अंदर ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। अब देखो ऑस्ट्रेलिया की बात हो रही है तो लगे हाथों बात कर लेते हैं कैपिटल की, जिसको लेकर आप में से कई सारे लोगों को कंफ्यूजन होगा। तो कैनबरा इसकी क्या है, कैपिटल है, ये आपको याद रखना है। करेंसी को लेकर पूछा जाएगा तो ऑस्ट्रेलियन डॉलर क्या है, इसकी करेंसी है। प्राइम मिनिस्टर को लेकर आपसे पूछा जाएगा तो वहां पर आपको नजर आएंगे एंथनी अल्बानीज, ठीक है। और नेशनल स्पोर्ट अगर आपसे पूछा जाता है तो इसमें आपको याद रखना है ऑस्ट्रेलियन रूल्स फुटबॉल। तो ये ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड आप कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर याद रख सकते थे। बाकी इसका याद रखिएगा कि जीता किसने, ऑस्ट्रेलिया ने, और इसका रनर अप कौन था, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका था। अगला सवाल पूछा जा रहा है कि रणजी ट्रॉफी 2022-23 ये किस टीम ने जीता। तो खबरों में ये इसलिए था कि रणजी ट्रॉफी जीत ली सौराष्ट्र ने। तो आपका आंसर क्या हो गया कि सौराष्ट्र जीत चुकी है आपकी रणजी ट्रॉफी 2022-23 की जो थी। रनर अप आपको याद रखना है, रनर अप कौन रखा है रहा इसका, इसका रहा बंगाल। ठीक है भाई, तो याद रखिएगा, अच्छा सवाल है। इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है कि जो फाइनल मैच था, फाइनल मैच में मैन ऑफ द मैच कौन रहा, तो इसमें आपको नजर आएंगे जयदेव उनादकत। जयदेव उनादकत के बारे में सभी को पता होगा, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जैने जयदेव उनादकत। तो ये कुछ कुछ बातें होती हैं यार, ये काफ़ी अच्छे सवाल हैं और रेगुलरली ये चीज़ें देखो आपकी बनती रहती हैं। रणजी ट्रॉफी होता क्या है सभी को पता होगा, सालाना ये फर्स्ट क्लास की इनकी प्रीमियर क्रिकेट चैंपियनशिप होती है, जो अलग-अलग स्टेट इसके अंदर आपका इन्वॉल्व होता है, बीसीसीआई इसको कराता है, ठीक है, जो हमारा board of cricket, board of control for cricket in India है। तो ठीक है, आगे बढ़ता है।
अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि 14 फरवरी 2023 को national open race walking championship कहाँ आयोजित की गई? National open race walking championship 2023 के 14 फरवरी को कहाँ पर आयोजित करी गई थी? वॉक का मतलब समझते हैं कि उसमें पैदल पैदल चलना होता है, तो ये आपकी ओपन रेस वॉकिंग चैंपियनशिप थी, आयोजन इसका कराया गया था रांची के अंदर। याद रखोगे 14 फरवरी को कराया गया था। इसमें आपको याद रखना है कि गोल्ड किसने जीता? गोल्ड इसमें आपको याद रखना है अक्षदीप, अक्षदीप सिंह है, उन्होंने इसके अंदर स्वर्ण पदक जीता और नेशनल रिकॉर्ड टाइम के अंदर इस आपकी रेस को पूरा किया था। याद रखोगे। बाकी आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि who won the first ever Formula E race जो कि हैदराबाद के अंदर आपकी कराई गई थी इलेवेंथ फरवरी को। देखो हर सवाल में से आप एक दूसरा सवाल निकाल सकते हैं। कल, कल कोई पूछ लेंगे कि इसका आयोजन कहाँ पर कराया गया। अब यहाँ पर उन्होंने पूछा है कि इसको जीता कौन है। फॉर्मूला ई रेस जो कि आपकी कराई गई थी हैदराबाद के अंदर, ये जीती जीन एरिक वग्ने ने। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, बड़ा नाम है और ऐसी चीज़ें आपकी बनती हैं, तो इसमें विकल्प नंबर आपका डी करेक्ट रहता। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि फरवरी 2023 में M M S C F M S C I Indian national car racing championship में formula one I mean M R F formula 2000 वर्ग में राष्ट्रीय चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? फरवरी 2023 है, Indian national car racing championship है, national champion M R F formula 2000 class का खिताब इन चार विकल्प में से किसको दिया गया? साई संजय, इसमें आपको याद रखना है। ठीक है, तो खबरों में इसलिए था कि आयोजन हो रहा था और आपके ये मिस्टर साई संजय इसको जीतते हैं, मेरे ख्याल से इतना ही आपके पेपर में पूछा जाएगा। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि विस्क, विस्क ऑन जी में आयोजित टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2023 किसने जीता? विस्क एनजी आपका टूर्नामेंट है 2023 का, टाटा स्टील चेन चेस टूर्नामेंट है, ये जीता गया आपके अनीश गिरी के द्वारा। ठीक है, तो याद रखोगे आपके अनीश गिरी यहाँ पर इसको जीते और काफ़ी बड़ा ये टूर्नामेंट होता है, इसका एटी फिफ्थ ये एडिशन था, रेगुलरली हर साल आपका ये कराया जाता है। इस बार ये तेरह से उनतीस फरवरी के बीच में चला था, याद रखना है, अनीश गिरी इसको जीते थे। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि which team won FIFA club world cup 2022 title. मैंने पूछा है फीफा क्लब विश्व कप 2030 इन चार विकल्प में से किसने जीता? तो ये जीता भाई आपका रियल मैड्रिड ने। इन्होंने किसको हराया था? तो इन्होंने हराया था आपका अल हिलाल को। ये आपके रनर अप रहे हैं, ये याद रखिएगा, फीफा क्लब वर्ल्ड कप है ये, और फिफ्थ आपका क्लब वर्ल्ड कप टाइटल इसने रियल मैड्रिड ने यहाँ पर जीता था, चर्चाओं में था, याद रखिएगा।
अगला सवाल पूछा जा रहा है, सभी प्रारूपों में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन है? Who is the first Indian captain जिन्होंने स्कोर की है अपनी शतक को सभी फॉर्मेट्स में? तो ये रहेंगे भाई आपके रोहित शर्मा, विकल्प नंबर बी। तो ये पहले इंडियन कैप्टन बने हैं जिन्होंने सारे के सारे फॉर्मेट में अपनी शतक लगाई है। तो ये याद रखना है। ओवरऑल ये फोर्थ है, यानी कि पूरे विश्व की बात करें तो चौथे नंबर पे हैं। इससे पहले तिलक रत्न दिलशान, आपके फाफ डू प्लेसी और आपके बाबर आजम हैं जिन्होंने हर फॉर्मेट में एज अ कैप्टन, मैं पूछ रहा हूँ, ये मत कहने लगना कि विराट कोहली भी तो था, विराट कोहली भी तो था। रोहित शर्मा ने एज कैप्टन चारों फॉर्मेट में शतक लगाने का काम किया है। अगला सवाल पूछ रहे हैं कि किस खिलाड़ी ने पुरुषों की व्यक्तिगत 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? कौन सा वो प्लेयर है जिसने गोल्ड मेडल जीता है मेंस इंडिविजुअल 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन इवेंट में? तो भाई इनका नाम है आपका ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर, ठीक है। तो इन्होंने ये जीता है थ्री पोजीशन इवेंट की 50 मीटर राइफल की मेंस इंडिविजुअल के अंदर इन्होंने ये जीता है। तो याद रखिएगा कहाँ पर हुआ था ये जो आपका कप था, ये था आईएसएसएफ वर्ल्ड कप और इसका आयोजन कराया गया आपका कायरो इजिप्ट में, ये भी याद रखिएगा, ठीक है भाई। आईएसएसएफ की बात हो रही है तो सभी को पता है इंटरनेशनल शूटिंग फेडरेशन है और इसको इंट्रोड्यूस कब करा गया था, 1986 के अंदर करा गया था। ये एक बात आप यहाँ पर याद रख सकते हैं। ये है आपकी फरवरी मंथ की स्पोर्ट्स से संबंधित जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ थी उसका अंतिम सवाल। अखिल भारतीय ताइक्वांडो चैंपियनशिप का उद्घाटन दिल्ली में होगा। भारतीय खेल प्राधिकरण के साथ चैंपियनशिप की सह मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? ऑल इंडिया ताइक्वांडो चैंपियनशिप का इनाग्रेशन दिल्ली में हुआ। कौन सा वो देश है जिसने को होस्ट किया इस चैंपियनशिप को हमारे देश की स्पोर्ट्स अथॉरिटी के साथ? तो साउथ कोरिया इसमें हमारे साथ था इसको होस्ट करने में, तो को होस्ट थे ये, ठीक है। तो अनुराग सिंह ठाकुर के बारे में पता होगा, अनुराग सिंह ठाकुर जो कि मिनिस्टर ऑफ यूथ अफेयर्स और स्पेट्स हैं, उन्होंने यहाँ पर इसके इनाग्रेशन के अंदर शामिल रहे थे वो। तो ये साउथ अफ्री साउथ कोरिया के साथ मिलकर इन्होंने आयोजन कराया था। तो वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, आप शेयर कर सकते हैं इसको, आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल वाली घंटी है उसको प्रेस करके ऑल वाला बटन प्रेस कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन को एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, सभी कंबाइंड लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगली वीडियो में मैं आपसे मिलूंगा, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.